हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shahbaz, आप देख रहे हैं MrReCrop. आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन में क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे मेरे अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो की हाल है। तो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ किस तरीके से hikvision DVR को सेटअप और ऑनलाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को सिंपली आपको फॉलो करना है। ओके, तो यहाँ सिंपली आपको पहला स्टेप में आपका पासवर्ड जो भी है एडमिन पासवर्ड दे के आपको इसको कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपका रिकवरी ईमेल आप सेटअप कर देते तो बहुत अच्छा होता है। और थर्ड स्टेप में आप अपना यहाँ सिक्योरिटी क्वेश्चन कुछ भी सिलेक्ट कर दिए भी अगर आप पासवर्ड भूल जाते तो आपको काम में आएगा। फोर्थ स्टेप में यहाँ आपको अपना पैटर्न जो भी आप पैटर्न देना चाहते हैं ये दे सिलेक्ट कर ले यहाँ पे। ओके, उसके बाद ये स्टेप में आपको यहाँ पे आपका टाइम जोन और टाइम डेट ठीक कर लेना है। उसके बाद आपको ये सब सिंपली नेक्स्ट कर देना है। ऑनलाइन करने के लिए मैं आपको बाद में अभी दिखाऊंगा, तो ये सब सिंपली आपको नेक्स्ट कर लेना है, ठीक है। ओके, तो इसको भी मैंने नेक्स्ट करके इसको फिनिश कर देना है। ओके, फिनिश। तो अभी आपको सेटिंग में आ जाना है। सिंपली सेटिंग में आने के बाद आपको नेटवर्क में क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ से आपको नेटवर्क में आने के बाद TCP/IP में क्लिक करना है। ये देखिए TCP/IP, तो यहाँ पे आपको ये TCP/IP दिख रहा है, ये इनेबल DHCP इसको टिक लगा देना है। इनेबल ऑप्टेन DNS server को अनटिक करना है। और इसके बाद यहाँ जो मैं IP बैठा रहा हूँ आपको भी ये सेम IP बैठाना है, ठीक है। बैठाने के बाद सिंपली आपको अप्लाई कर देना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ नीचे एडवांस में क्लिक करना है। उसके बाद प्लेटफॉर्म एक्सेस में क्लिक करना है। यहाँ इनेबल का ऑप्शन है, इसको टिक लगाना है। यहाँ वेरिफिकेशन कोड आपको देना है, मतलब 6 डिजिट या उसके ऊपर भी आप दे सकते हैं, तो सब कैपिटल लेटर दे देना तो अच्छा होगा, ठीक है। तो देने के बाद यहाँ hik-connect जो है इसको टिक लगा देना है। उसके बाद ओके करना है। तो यहाँ मैंने थोड़े से टाइम के बाद ही देखना आपका जो ये स्टेटस है ये ऑनलाइन हो जाएगा, आपका जो QR code है ये भी चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए ऑनलाइन हो चुका है, ये ऑनलाइन हो चुका है। तो अब हम इसको मोबाइल के साथ कनेक्ट करने वाले हैं। ओके, मोबाइल में ऐड करने के लिए आपको hik-connect app लगेगा, तो ये आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा, इसलिए आप कोई भी ब्राउज़र ओपन करके सिंपली hik-connect app के लिख के सर्च करना है। hik-connect का ये साइट है, तो यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है इसको, ठीक है। तो सिंपली इसका यहाँ आने के बाद यहाँ गो टू डाउनलोड में क्लिक करना है। ओके, यहाँ नीचे इंस्टॉल का ऑप्शन जो मिल रहा है इसमें क्लिक करना है आपको, तो आपको ये डाउनलोड शुरू हो जाएगा APK file. तो उसके बाद आपको सिंपली आपको डाउनलोड का वहाँ से आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली इस तरीके से आपका अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। ओके, तो कंट्री सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ सिंपली ऊपर में टिक का ऑप्शन मिलेगा, इसको टिक लगा देना है। ओके, आपका अकाउंट अगर नहीं है तो आप यहाँ से लॉगिन में क्लिक करना है। आपको लॉगिन में क्लिक करने के बाद यहाँ रजिस्टर का ऑप्शन मिलेगा, तो एग्री करना है। और यहाँ से आपका फ़ोन नंबर देना है। फ़ोन नंबर देके गेट सिक्योरिटी कोड करना है, तो आपका फ़ोन में जो कोड जाएगा वो कोड देने के बाद आपका अकाउंट हो जाएगा। आपको सिंपली अपना पासवर्ड आपको सिलेक्ट कर पासवर्ड भी बैठा देना है। तो यहाँ से आप स्विच करके अपना ईमेल भी आप यहाँ दे सकते हैं। अगर आप अकाउंट कर लेते तो सेम ईमेल और पासवर्ड यूज़ करके आप दूसरा मोबाइल में भी आप अपना कैमरा को देख सकते हैं ऑनलाइन। तो मैं अभी यहाँ पे सिंपली विजिटर मोड कर दे रहा हूँ, तो मैं अकाउंट नहीं कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ आने के बाद इसको ओके करना है, ऐड में क्लिक करना है, ऐड डिवाइस।
ओके, तो यहाँ से हमें क्यू आर अलाउ कर लेना है, ये सबको जो भी परमिशन मांग रहा है। तो यहाँ से हमको सिंपली क्यू आर कोड जो हमको दिया था अभी डी वी आर में, तो उसको स्कैन कर लेना है, ये लेफ्ट साइड वाला। तो सिंपली इस तरीके से आ जाएगा आपका, ऐड कर लेना है इसको। ओके, ऐड करने के बाद इसको नेक्स्ट करते हैं। यहाँ आप नाम चेंज भी कर सकते हैं, तो सेव कर देता हूँ मैं। ओके, आस्क मी लेटर, और ये आ गया डी वी आर। तो ये ब्लैक है, तो मैंने ये मेरा अभी शो कर रहा, तो मेरे यहाँ भी कोई कैमरा लगा हुआ नहीं है इसलिए ब्लैक है। तो इस तरीके से आप अपना डी वी आर को ऑनलाइन कर सकते हैं। आपका डी वी आर का सेटिंग अगर सही नहीं है तो यहाँ सिंपली सेटिंग में आना है, डिफ़ॉल्ट में आना है, उसके बाद फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट में क्लिक करना है। आपका डी वी आर है जो रीसेट हो जाएगा, तो आप फिर से न्यू से इसको सेटअप करना है और उसके बाद फिर से आप ऑनलाइन इसको कर सकते हैं। Thanks for watching, please like and subscribe.